हेलो फ्रेंड, आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं hariyali aloo ki sabzi की रेसिपी। इसको बनाने के लिए हम सबसे पहले आलू को उबाल लिए हैं। हम दो दो पीस करके उबाले थे, जल्दी उबल जाता है इसलिए। और इसको आप मनचाहा टुकड़ों में काट लें, छोटा बड़ा जितना बड़ा रखना हो आप उसके अनुसार काट लें। हम तो छोटा छोटा काटे हैं। आप मेरे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट भी करें। हम सारे आलू को काट लिए हैं। अब हम इसकी ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। इसके ग्रेवी बनाने के लिए हम धनिया पत्ती लिए हैं, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन की कलियाँ और जीरा। अब हम इन सबको ना मिक्सी के जार में डाल देंगे। जीरा डाल दिए हैं हम, लहसुन की कलियाँ डाल देंगे, अदरक, हरी मिर्च और धनिया पत्ती। और एक बारीक कटी हुई टमाटर को भी हम इसमें ऐड करेंगे। टमाटर का स्वाद ना इस सब्जी में बहुत अच्छा लगता है, तो इसको पीस कर ही डालना ज़्यादा अच्छा रहता है। तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पतला पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसका ग्रेवी ना बिल्कुल हरा हरा रहेगा, क्योंकि धनिया पत्ती का ग्रेवी बन रहा है ना। कढ़ाई गर्म हो गया, उसमें हम तेल डाल दिए हैं। आलू हम जो पीस पीस काट के रखे थे उसको भी हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं। अब हम इसको ना भून लेंगे। इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो कढ़ाई में ना चिपकना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखिए आलू गोल्डन ब्राउन होने लग गया है, हो भी गया है अब ये गोल्डन ब्राउन। तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से सारे आलू को हम निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में अब हम थोड़ा तेल डाल दिए हैं, तेज़पत्ता और खड़ा जीरा। आप ज़्यादा तेल खाते हो तो ज़्यादा डाल सकते हैं, हम कम तेल डालते हैं सब्जी में। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज को डाल दिए हैं, वो गोल्डन ब्राउन हो गया है तो उसमें अब हम मसाला ऐड कर रहे हैं। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और इसको अच्छे से हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन निकल जाए। अब ये भून गया है, देखिए तेल भी नज़र आने लगा है। तो इसमें अब हम धनिया पत्ती जो पीस के रखे थे ना, धनिया पत्ती टमाटर, उसको हम इसमें डाल दे रहे हैं। इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे, करीब तीन से चार मिनट तक इसको हम अच्छे से मसाले में भून लेंगे। देखिए अभी चलाते ही रहना, नहीं तो चिपकना स्टार्ट हो जाता है। अब मसाला करीब करीब भून गया है, तो अब हम इसमें ना दही ऐड करेंगे। हम छोटा चम्मच से दही डाल रहे हैं तो दो चम्मच हम दही डालेंगे।
और इसको हम अच्छे से मसाले में मिला लेंगे। जल्दी जल्दी थोड़ा चलाएँगे, नहीं तो दही फटने का डर रहता है। अगर आप ऐसे डाल के एक साथ नहीं चला सकते हैं तो दही को पानी में घोल के भी डाल सकते हैं, उससे दही फटेगा नहीं। अब देखिए तेल दिखने लगा है, इसका मतलब मसाला पूरा रेडी हो गया है। तो उसमें अब हम सारे आलू को डाल दे रहे हैं। आलू भुना हुआ है, इसलिए इसको ज़्यादा हमको भूनने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप इसमें बिना भुना हुआ भी आलू ऐड कर सकते हैं, पर हम भून के डालते हैं क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। नमक हम स्वादानुसार डाल रहे हैं, आप अपने अनुसार डाल रहे हैं। और थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दे रहे हैं हम। मिक्सी के जार को धो के हम पानी डाल दे रहे हैं, इसलिए आपको हरा हरा पानी दिख रहा होगा। आप चाहें तो अलग से भी इसमें पानी डाल सकते हैं। हम ज़्यादा ग्रेवी नहीं बना रहे इसलिए हम ज़्यादा पानी नहीं डाले हैं। आप ग्रेवी रखना चाहते हो तो इसमें पानी डाल दें। इसको ढक के हम तीन से चार मिनट तक उबाल आने तक इसको हम पका लिए हैं। देखिए अब ये सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो गया है, ऊपर ऊपर से तेल भी दिखने लगा है। दही डालने से इसका कलर और भी अच्छा हो जाता है। देखिए अब सब्ज़ी सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। खुद भी खाएं, दूसरों को खिलाएं, एंजॉय करें सब्ज़ी को।